आप सेकंड ऑप्शंस चूज़ कर रहे हो तो आप अपना कर्म खराब कर रहे हो।
इस पे मेरा एक सवाल है और ये बहुत जगह देखा भी गया है कि आप लाइफ में बहुत हार्ड वर्किंग हो, आप बहुत मेहनत कर रहे हो, आप कर्म अच्छे कर रहे हो, आप पूजा पाठ अच्छा कर रहे हो, लेकिन आपको वो सक्सेस नहीं मिल पा रही जो आपको मिलनी चाहिए। तो क्या इसके पीछे हमारे पेरेंट्स का भी अ, रोल होता है, उनके कर्मा भी इफ़ेक्ट करते हैं संतान को?
रोल होता है। ऐसा तो कर्मों का प्रभाव आपको, आपके बच्चों को, सबको मिलता है। देखो जैसे हम कई बार क्या होता है कि हम कहते हैं कि आपके ऊपर पितृदोष आया है।
हुँ।
पितृदोष कहाँ से आता है? कहीं ना कहीं आपकी पेरेंटल साइड से किसी आपके पुराने पूर्वज का ठीक से क्रियाक्रम नहीं किया गया, राइट?
हुँ।
यानी कि कहीं कुछ कर्म ऐसा हुआ जो आपके पूर्वज आपसे नाराज हो गए। आज के टाइम में जब कहते हैं ना बच्चा और बूढ़ा बराबर होते हैं। अब बच्चे ने क्या किया, बच्चा तो बूढ़े नाराज हो गए, अब वो नाराज हैं, उनको बच्चे को आप फिर थप्पड़ मार के मना लोगे, पूर्वज को नहीं मना सकते, उसके लिए आगे तो आपको हाथ पैर ही जोड़ने पड़ेंगे ना, ठीक है?
बिल्कुल।
इसलिए कहते हैं जब पितृदोष आता है तो दिक्कतें देता है। वो पेरेंट्स का कर्मा खराब हुआ, बच्चों को भुगतना पड़ा।
हुँ।
आज किसी के पास, मेरे पास जब हमारे पास चार्ट आते हैं तो कहीं पितृदोष आ गया, अब वो बच्चा तो इनोसेंट था ना, उसको तो क्या पता कि मैंने, मेरे पेरेंट्स ने क्या किया है।
हुँ।
तो अब उन्होंने इंटेंशनली या अनइंटेंशनली होता है, कोई इंटेंशनली नहीं करता। जब भी कोई किसी का कोई बिलव्ड जाता है तो किसी को भी कोई ऐसा जानबूझ के कोई भी नहीं करता कि उनके साथ बुरा कर दे या उनके रिचुअल्स कंप्लीट ना करें। लेकिन उनसे अगर अनजाने में भी वो कुछ गलती हुई है और उनके पूर्वज उनसे नाराज हो गए तो कर्मा गलत हुआ पेरेंट्स का, भुगत कौन रहा है? आज की जनरेशन। पितृदोष कुंडली में आया तो ये।
हुँ।